गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है 29 जुलाई और हम लोग देखने वाले हैं कुछ vocabulary from the Hindu editorial और उसके बाद देखने वाले हैं स्पॉटिंग एरर जो सीजीएल में आए हुए थे 2023 में, ठीक है, यानी कि लास्ट ईयर। तो उनको करने वाले हैं डिस्कस और देखने वाले हैं कि एग्जामिनर जो होता है उसका अप्रोच क्या होता है, वो किस तरीके से क्वेश्चन पूछता है। और यहाँ पर एडिटोरियल की अगर मैं बात करता हूँ वो है प्लानिंग बेटर, यानी कि प्लानिंग जो है, ठीक है, वो कैसी है, अच्छी है। क्लियर। आगे देखिए इसका सबटाइटल, फिर आपको ये पता चल जाएगा कि जो एडिटोरियल है वो किस चीज़ के ऊपर लिखा हुआ है। द नीति आयोग सफ़र्स, यानी नीति आयोग जो है वो सफ़र करता है फ्रॉम बोथ, यानी कि दोनों ही, स्ट्रक्चरल मतलब संरचनात्मक जो जिस हिसाब से बनाया गया है वो, ठीक है ना, और फंक्शनल इश्यूज, और जिस हिसाब से वो काम कर रहा है उसके भी उस पर सवाल उठ रहे हैं, उससे भी वो क्या है, ग्रसित है, यानी काम करने के तरीके से भी और जिस हिसाब से वो बनाया गया उस तरीके से, दोनों ही तरीके से स्ट्रक्चरल वाइज हो या फिर फंक्शनल वाइज हो, दोनों ही इसमें क्या है, मुद्दे हैं या वो परेशान है, ठीक है। ऐसा है क्यों, अभी आपको एक सेंटेंस में यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ तो आपको समझ में आने लगा है, आ जाएगा कि ऐसा हुआ क्या कि यहाँ पे सफ़र की बात की जा रही है, फिर स्ट्रक्चरल वाइज हो या फिर आपका फंक्शनल वाइज हो। देखिए, with ten state union territory representative skipping the ninth governing council meeting. यहाँ तक देखिए पहले कि जो दस राज्य थे उनकी जो यूनियन टेरिटरी के थे और आपके स्टेट के भी थे, ठीक है, स्टेट भी थे, तो उनके रिप्रेजेंटेटिव जैसे सीएम वगैरह होते हैं ना, तो उन्होंने क्या किया, स्किप कर दिया नाइन्थ गवर्निंग काउंसिल मीटिंग को ऑफ नीति आयोग वाली थी, जिसका चेयरमैन आपको पता है नरेंद्र मोदी जी रहते हैं, ठीक है, यानी प्रधानमंत्री। सेवन ऑफ देम बायकॉट, और उनमें से जो दस थे उन्होंने स्किप किया और सात उनमें से क्या किया उन्होंने, बायकॉट किया। बायकॉट समझते हैं आप, किसी को बहिष्कृत करना, ठीक है, बहिष्कार करना किसी चीज़ का। द थिंक टैंक, जो विचार करने वाले हैं, role has been called into question. अब जो थिंक टैंक है उनको ये विचार आने वाला है कि जो नीति आयोग बना है, जो इस पर काम कर रहा है, ऐसे क्यों हो रहा है, लोग सफ़र क्यों हो रहे हैं, लोग बाइकॉट क्यों कर रहे हैं, स्किप क्यों कर देते हैं मीटिंग, ठीक है, ऐसे सवाल अब उठ रहे हैं। क्लियर है ना? तो अब समझ में आ गया होगा कि सारा का सारा जो एडिटोरियल है वो नीति आयोग के ऊपर लिखा हुआ है। क्लियर है? अब आसानी से समझ में आ जाएगा। इसमें थोड़े से पाँच छः वर्ड हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। तो देखिए पहला वर्ड क्या है, बायकॉट का मतलब बहिष्कार करना, व्यवहार बंद कर देना, रिफ्यूज टू बिजनेस विद होता है या डीलिंग विद कह सकते हैं आप। डिसएंचमेंट, ध्यान रखना, निराशा, मोहभंग, फ्री फ्रॉम फॉल्स बिलीफ और इल्यूजन, यानी कि जो विश्वास होता है ना उसे मोहभंग हो जाना। डू अवे विद का मतलब रद्द कर देना, छुटकारा पाना, टर्मिनेट कह सकते हैं या एंड और टेक आउट बोल सकते हो। डिट्रैक्टर का मतलब समीक्षक होता है या जो निंदक होता है, जो आपकी निंदा करे उसको बोलते हैं डिट्रैक्टर। वन हु डिस्पैरेज और बी लिटिल वर्थ ऑफ समथिंग, ठीक है, जो क्या हो आपको समझे थोड़े से लायक ही हो, वरना लायक नहीं हो, इसलिए वो क्या कर रहा है, आलोचना कर रहा है। एनविशन का मतलब होता है कल्पना करना, आगे की सोचना या इमेजिन करना, कंसीव ऑफ करना, ठीक है। ये पांचों वर्ड हैं और काफ़ी अच्छे वर्ड हैं। और आपको मैं बता दूं, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे जाके जाइए, जिसका लिंक नीचे है, वहाँ से पीडीएफ भी ले सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ अगर लगता है आपको वीडियो आपके लायक है और आपके लिए थोड़ी सी हेल्पफुल है, आपको दोस्तों को भी हो सकती है, तो शेयर कर दीजिए, ठीक है। मुझे पता है अभी वीडियो लगातार नहीं आ पा रही है, तो मैं काफ़ी सफ़र कर रहा हूँ परेशानियों से, ठीक है, तो थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए। तो जैसे ही मेरे पास फंड इकट्ठा होगा तो मैं सारी चीज़ व्यवस्थित कर दूँगा और रेगुलर वे में वीडियो आने लगेगी, ठीक है। लाइट का बड़ा इशू रहता है। आगे देखिए, वन ऑफ स्पॉटिंग एरर है, सी जी एल 2023 में आए हुए हैं प्री में। क्या लिखा है, मैं मार्कर लेता हूँ इसे रब करके। One of these boxes have, देखो वन ऑफ दीज लिखा हुआ है, सब्जेक्ट क्या है आपका, वन है, यानी कि सिंगुलर है, ठीक है। वन ऑफ दीज, दीज के बाद जो भी नाउन आता है वो प्लूरल आता है, आपको पता है कि ये प्लूरल को शो करता है दीज. और लेकिन ये बोला है कि इन सब में से एक हैज होना चाहिए, the portrait of the heiress से, heiress, heiress का क्या है, पोर्ट्रेट है, क्लियर, ठीक है। या वैसे प्रोनाउंसिएशन तो एरेस होना चाहिए इसका, ठीक है, एरेस ही होगा। एरेस का मतलब उत्तराधिकारी, लड़की जो होती है उसको बोलते हैं। आ, तो ये बोला क्या है, एरर की अगर हम बात करें तो एरर यही आया कि यहाँ पे जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब वो सिंगुलर आनी है, तो एरर आपका इस वाले केस में फोर्थ पार्ट में, तो इसको मैं कर देता हूँ हाईलाइट, ठीक है। ध्यान रखना, जैसे कि वन ऑफ, ऑफ द, तो ऑफ द के बाद, ठीक है, जो भी नाउन आएगा वो क्या आएगा, प्लूरल रहेगा, जो भी नाउन आए, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। और वर्ब कैसी रहेगी, वो सिंगुलर रहेगी, इतनी बात आपको ध्यान रखनी है एज अ रूल, फिर आप आसानी से जज कर पाओगे किसी भी क्वेश्चन को, ठीक है। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर कर देना, ठीक है, मोटिवेशन मिलता है। माय स्टूडेंट्स हैड एक्सपेक्टेड होना चाहिए भाई गाइडेंस फ्रॉम माई एंड, ठीक है। एंड में क्या चाहते हैं वो लोग, एक्सपेक्टेशन, उनको एक्सपेक्टेशन थी कि उन्हें कुछ मिलेगा, गाइडेंस मिलेगी, ठीक है ना। लेकिन एक्सपेक्टेशंस नाउन होता है और एक्सपेक्टेड आपका वर्ब होता है, तो ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट में ही आपका एरर है, क्लियर, बहुत ही आसान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज नंबर ऑफ क्वेश्चन भी ज़्यादा है थोड़े से। You can fool some of the people all time, आप कुछ लोगों को हमेशा पागल बना सकते हैं, मूर्ख बना सकते हैं। All the people some of the time, कुछ लोग, अ, कुछ समय तक के लिए पागल बन सकते हैं, ठीक है। But you can not fool all people all time, मतलब सभी को हमेशा के लिए पागल नहीं बना सकते। आसान है, इसमें कोई एरर ही नहीं है क्योंकि बहुत ही सेंटेंस सिंपल लिखा हुआ है, ठीक है। मोडाल का यूज हुआ है कैन का, तो वैसे भी नहीं निकलेगा। हार्दिक होरोस्कोप, होरोस्कोप समझते हो? होरोस्कोप का मतलब होता है जन्म पत्री से कहती है that stars will be exercise. भाई विल बी के बाद तो आई एन जी फॉर्म आती है, कॉन्टिन्यूस का स्ट्रक्चर है, आपको पता है फ्यूचर का स्ट्रक्चर क्या रहता है, सब्जेक्ट फिर आपका विल या शैल रहता है अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। उसके बाद बी रहेगा, बी के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी जोड़ देंगे, फिर आपका ऑब्जेक्ट रहेगा। ये आपका स्ट्रक्चर है, ठीक है, क्लियर है ना। तो एरर कौन से पार्ट में हो गया, एक्सरसाइज वाले केस में, यानी कि सेकंड पार्ट आपका एररफुल है, क्लियर है। नेक्स्ट है आपका I had gone Siliguri before I go to Raiganj. तो पहले I had gone B three आएगा हैड के बाद, सिलीगुड़ी बी फोर, ये पहले चला गया तो यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट आना चाहिए, वेंट। आपको पता ही दो जब सेंटेंस होते हैं और दोनों सेंटेंस में जो काम पहले होता है, क्या होता है, जो काम पहले होता है उसे हैड के साथ बी थ्री रखते हैं, ठीक है, और जो काम बाद में होता है तो उसे सेकंड फॉर्म या फिर, अ, जिसको हम लिख सकते हैं वो आपकी सेकंड फॉर्म आती है उसके लिए, ठीक है, ध्यान रखना है। तो जो एरर है वो आपका गो में है, यानी कि पार्ट नंबर सेकंड में है। नेक्स्ट पे मूव कर लेते हैं, क्वेश्चन क्या है, he will return in an hour होना चाहिए पहले बात तो, या फिर विद एन आर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आर साउंड आ का आ रहा है तो इसलिए एन का यूज होगा आर्टिकल में, ठीक है। तो एरर कौन सा है, थर्ड पार्ट में आपका एरर है, क्यों है पता चल गया होगा, ये आर्टिकल से रिलेटेड एरर था, ठीक है। नेक्स्ट पे मूव कर लेते हैं, विनय सैड, ये पास्ट में है, ध्यान रखना, तो ही इज कमिंग या he was coming from this village Jaigarh, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, तो बहुत ही आसान था, ही इज़ कमिंग वाले यानी थर्ड पार्ट में आपका एरर है। नेक्स्ट पे मूव कर लेते हैं, she was waiting for an opportunity, अरे भैया मुँह से निकल रहा है, एन होना चाहिए अपॉर्चुनिटीज़, क्योंकि आ बोला जाएगा, आ आएगा तो साउंड है ना, आ का आ रहा है बाउल का, तो एन का यूज़ करेंगे, to start her own business, ठीक है। तो अब, अब देखिए कौन सा हो सकता है, part number third is your answer, clear. तो आपने देखा यहाँ पे कितना आसान आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हमेशा तुम लोगों के दिमाग में ये रहता है कि सी जी एल है, टफ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैंने माना पूछे जाएंगे, बट इतने भी टफ नहीं होंगे कि तुम कर ना पाओ। आपने कभी कंसिस्टेंसी के साथ डेली बेसिस पे एरर किए? टारगेट सेट कर लो कि दस एरर डेली करेंगे, पाँच छः मैं करा दूंगा, बाकी तुम करोगे प्रैक्टिस के बेसिस पे, फिर देखो आपका गलत होगा ही नहीं। आप एक महीना ऐसा करके देखिए, आपका, अ, सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं करेक्ट होने वाले हैं। क्लियर? पीडीएफ जरूर ले लेना, पढ़ लेना, पढ़ लिया करो, ठीक है। और ये बता दूं, ये है ना आपका डू अवे विद, ये फ्रेजल वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ले रहा हूँ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो चूकना मत, इसे ज़रूर पढ़ना, ठीक है। डिसअचेंटमेंट के रूप में कई बार के रूप में आई है, एविजन भी कई बार आया, तो इसलिए आप अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.